हेलो बच्चों, दिस इज़ कृष्णा वशिष्ठ और आप सब कैसे हैं दोस्तों। आज के इस वीडियो सेशन में हम करने वाले हैं इंग्लिश रिलेटेड ये वीडियो सेशन होने वाला है और इंग्लिश ग्रामर आज हम करेंगे। आप सभी को पता है जैसे कि आपका सीडीपी सब्जेक्ट बहुत ही इम्पोर्टेंट है, काफ़ी खास होता है टीचिंग एग्जाम्स के लिए, वैसे ही इंग्लिश ग्रामर भी काफ़ी इम्पोर्टेंट होती है। और आज मैं अब से इंग्लिश ग्रामर भी आप लोगों को करवाऊंगा इस यूट्यूब चैनल पर। तो जो बच्चे नए जुड़े हैं हमारे साथ तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। जो बच्चे फर्स्ट टाइम इस वीडियो को देख रहे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें चैनल को और पुरानी वीडियोस मेरी ज़रूर देखें, क्योंकि मैंने एक एक टॉपिक सीडीपी का यानी कि चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागॉजी का आपको करवाया है। और निराश ना हो क्योंकि अब सीडीपी के मैं कुछ और वीडियोस लेके आऊँगा फ्यूचर में, लेकिन अब थोड़ा सा ट्रेंड चेंज करते हैं कुछ दिनों के लिए और मैं आपसे आपको इंग्लिश ग्रामर करवाऊंगा। दोस्तों जो ये question paper आप देख रहे हो, आ, ये जो है एच टेट का हाल ही में रिसेंटली जो question paper हुआ था 2021 का है ये। और जो लेवल है ये है PRT लेवल, काफ़ी इजी लेवल होगा, लेकिन थोड़ा सा आपको अच्छे से देख के करना है। और यहाँ पर जो है क्वेश्चन की आंसरिंग मैंने आपको पहले ही की हुई है, रेड मार्क आप देख पा रहे होंगे। तो स्टार्ट करते हैं। पहला जो क्वेश्चन होगा दोस्तों वो है the comparative form of useful is. ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, डिग्री ऑफ एडजेक्टिव से ये क्वेश्चन है। और जो है ये, ये मैं आपको अच्छे से बताऊंगा कि देखो कंपैरेटिव तीन तरह की डिग्री होती हैं आपकी, पॉजिटिव, कंपैरेटिव एंड सुपरलेटिव। अब कंपैरेटिव देखो नाम से ही पता चल रहा है कि यहाँ पर हम दो चीज़ों को कंपेयर करते हैं, दो चीज़ों की कंपेयरिंग हो रही है कि जैसे फॉर एग्जांपल यूजफुल को लेकर यहाँ पर बोला जा रहा है कि यूजफुल की कंपैरेटिव फॉर्म क्या होगी। तो अब जैसे कि मैंने बोल दिया कि he is more useful than you, he is more useful than you for me. अब जैसे ये सेंटेंस है, अब यूजफुल की, अब हम कंपैरिजन में यूजफुल लेके आ रहे हैं, आपको पता है यूजफुल एक एडजेक्टिव है, तो इसकी जो कंपैरेटिव फॉर्म होगी वो होगी मोर यूजफुल, ठीक है। अब जो मोस्ट यूजफुल होगी वो तो सुपरलेटिव हो गया, वो क्या हो गया, सुपरलेटिव हो गया। तो कंपैरिजन जब हम करते हैं तो हम मोर यूज करते हैं, मोस्ट यूज नहीं करते हैं। दो चीज़ों के बीच में अगर हमें कंपैरिजन करना है तो we will use a more, more useful. जैसे कि सेंटेंस मैंने बता दिया he is more useful than you, वो आपसे ज़्यादा यूजफुल है, ठीक है। तो इस तरीके से आप इस you know इसके आंसर को आइडेंटिफाई कर सकते हो, मैंने आपको बता दिया है। Fourth is the right answer, ठीक है। तो नेक्स्ट हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
He was fined he was fined dash parking his car. अब देखो यहाँ पर आपको चार सेंटेंस दिए हुए हैं, तो अगर आप ये बोलोगे he was fined about parking, देखो सेंटेंस जुड़ भी नहीं रहा आपका, आपका सेंटेंस जुड़ भी नहीं रहा, तो अबाउट वाला ऑप्शन तो हो ही नहीं सकता। अच्छा, आप बोलोगे he is fined from parking, तो ये भी सेंटेंस आपका नहीं जुड़ रहा है, फ्रॉम पार्किंग हम यहाँ पर नहीं लगाएँगे, यहाँ पर यूज होगा he was fined, उसको फाइन किया गया है, किसके लिए फाइन किया गया है यहाँ पर ये बताना बहुत ज़रूरी है। तो he was fined for parking his car in a non parking area, ठीक है, in a non parking area, तो किसके लिए फाइन किया गया है, that is more more important. तो यहाँ पर जो है सेकंड ऑप्शन आपका जो राइट आंसर हो जाएगा, फोर एंड इन। तो सेंटेंस क्या बनेगा, he was fined for parking his car in a non parking area. Next question, next जो क्वेश्चन है बच्चों वो है आपका choose the grammatical correct sentence. अब यहाँ पर आपको you know grammatically correct sentence को चूज करना है, और ये भी देखो काफ़ी इजी क्वेश्चन है। Sachi goes abroad last year, ठीक है, अब देखो साची जाती है, लास्ट ईयर जाती है, तो सेंटेंस जुड़ ही नहीं रहा है। एक तो बोल रहा है कि Sachi goes abroad, Sachi abroad को जाती है, you know विदेश जाती है लास्ट ईयर, नहीं प्रेजेंट में भी बात चल रही है और फिर पास्ट में भी आ गई, तो ये चीज़ तो हो ही नहीं सकती। Sachi will go abroad last year, अब यहाँ पे भी देखो फ्यूचर और पास्ट की बात हो रही है, सेंटेंस जो है, सेंटेंस का जो फंडामेंटल है, स्ट्रक्चर है, वो ही इन्होंने बिगाड़ा हुआ है, प्रेजेंट और पास्ट की बातें हो रही है दोनों। Sachi will be going abroad next year, अब देखो इसका जो आंसर है बच्चों वो थर्ड और फोर्थ में से एक हो सकता है। ऑफ कोर्स आपको आंसर यहाँ पे दिखाई दे रहा है, लेकिन फिर भी मैं आपको बता दूँ कि थर्ड यहाँ पे क्यों आंसर है। Sachi will be going abroad next year, देखो जो यहाँ पर हेल्पिंग वर्ब हम यूज कर रहे हैं वो विल है, विल के बाद हमेशा फर्स्ट फॉर्म आती है वर्ब की। जैसे मैंने बोला कि I have decided I will go, अब प्रेजेंट में जो हम एक्शन चूज करते हैं और तुरंत हम उस काम को करने की कोशिश करते हैं, यानी कि एक्शन का एग्जीक्यूशन हो रहा है, हमने कुछ चीज़ अभी रिसेंटली डिसाइड की है और उस पर हम एक्शन लेंगे, अभी तुरंत नेक्स्ट हम उसमें एक्शन लेंगे। जैसे कि मैंने बोला आपको I have decided I will go, I will eat, तो अभी मैंने डिसाइड किया है मैं जाऊंगा, मैं खाऊंगा, ठीक है। तो इस तरीके से अभी प्रेजेंट में रिसेंटली एक्शन को डिसाइड किया गया है और एक्शन का एग्जीक्यूशन होने वाला है अभी तुरंत। और अगर मैंने कोई चीज़ डिसाइड की है वो लॉन्ग टर्म के लिए डिसाइड किया है, मतलब नेक्स्ट मंथ, नेक्स्ट ईयर, तो फिर हम उसको बोलेंगे I will be going, ठीक है, I will be going, I will be going abroad next year. तो यहाँ पर जैसे I will be going to, to the Japan, I, I will be going to Japan next year, I will be going to Japan next year, तो अगले साल जाऊंगा ना मैं, अगले साल जाऊंगा। तो जो एक्शन का एग्जीक्यूशन हुआ है उसको एग्जीक्यूट होने में काफ़ी टाइम लगेगा, एक साल लगेगा, बारह महीने लगेंगे। तो वहाँ पे हम, you know will be going जो ये आपका ग्रामर है वो यूज़ करते हैं बच्चों। I hope कि आपको uh, समझ में आ गया है। तो option number third is the right answer. अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
One word for that is sure to happen is. अच्छा, अब आपको बताना है कि that is sure to happen ये जो फ्रेज है इसके लिए एक वर्ड, एक वर्ड में हमें इसको लिमिटेड करना है। तो देखो that is sure to happen, अब यहाँ पर देखो इल्यूजन नहीं हो सकता, आप इस तरीके से भी अपने क्वेश्चन का आंसर लगा सकते हैं। इल्यूजन तो एक भ्रम होता है, you know, एक इल्यूजन उसको हम भ्रम कहते हैं जो कि एक्चुअली में होता नहीं है, वर्चुअली होता है। रिलेवेंट भी नहीं हो सकता, संबंधित किसी चीज से संबंधित रिलेटेड हो तो वो भी यहाँ पर नहीं है। That is sure to happen मतलब कोई चीज़ अनिवार्य है, कोई चीज़ you know necessary है, uh, इसका मतलब ये है that is sure to happen. अब यहाँ पर ऑप्शन है या तो इनवाइटेबल है या ऑब्लिवस है। देखो ऑप्शन यहाँ पर इनवाइटेबल होगा। इनवाइटेबल का मतलब होता है that is sure to happen, it means अनिवार्य को इनवाइटेबल, इनवाइटेबल का मतलब होता है अनु-, अनिवार्य। तो that is sure to happen का मतलब भी कुछ इस तरीके से ही आपका निकल रहा है, अनिवार्य। तो ये चीज़ें आप समझ लें। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन है he came late. Late here is, आपको बताना है कि जो लेट है यहाँ पर वो क्या है, एडजेक्टिव है, एडवर्ब है, कंजक्शन है या फिर नाउन है। देखो बच्चों, एडवर्ब एडजेक्टिव से रिलेटेड क्वेश्चन आते हैं आपके एग्जाम में, तो मैं कोशिश करूंगा कि जब भी मेरा फ्री टाइम, जैसे कि मेरा फ्री टाइम हो तो मैं एक एक टॉपिक को चूज करके और उस पर आपको क्वेश्चन आंसर कराऊं। पहले तो उसको कॉन्सेप्ट अच्छे से सीखेंगे और उसके बाद हम उसके ऊपर क्वेश्चंस करेंगे, जैसे कि नाउन हो गया, प्रोनाउन हो गया, एडजेक्टिव हो गया, एडवर्ब हो गया, कंजक्शन हो गया, प्रेपोजिशन हो गया। ये काफ़ी सारी चीज़ें जो है मैं वन बाय वन आपको समझाऊंगा और करवाऊंगा। तो देखो he came late, he came late, यहाँ पर लेट क्या है, तो लेट यहाँ पर बच्चों एडवर्ब है। ऑप्शन सेकंड is correct, जैसे कि आपको दिखाई दे रहा है एन एडवर्ब। तो यहाँ पर एडवर्ब है लेट। अब यहाँ पर मैं इसको एडवर्ब क्यों कह रहा हूँ, देखो एडवर्ब समझने के लिए मैं आपको एक ट्रिक बताता हूँ। चाहे आपका कोई भी सेंटेंस है, आप एडवर्ब को अच्छे से आइडेंटिफाई कर सकते हो। ही केम लेट, देखो एडवर्ब सपोज करो यहाँ पे जैसे लेट एडवर्ब है, तो आप किसी भी सेंटेंस में से एडवर्ब को हटा दो तो स्टिल उस सेंटेंस का मतलब निकलेगा, ठीक है। अब आप कहोगे okay, I was saying he came late. अब यहाँ से हम लेट को अगर रिमूव भी कर दें, लेट को हटा दें, तो ही केम बनेगा। ही केम का स्टिल एक मतलब निकल रहा है कि वो ही केम वो आया, ही केम वो आया। अब वो कैसे आया, तो वो लेट आया। तो केम क्या है यहाँ पर, वर्ब है। अगर मैं आपको थोड़ा सा डिटेल में बताऊं तो केम क्या है, came is a verb here. तो अब यहाँ पर वर्ब को डिस्क्राइब किया जा रहा है बाय the late, late के द्वारा, ठीक है। देखो जो एडवर्ब होता है वो बेसिकली एडजेक्टिव को, You know verb को, प्रोनाउन को, इनको डिस्क्राइब करता है। क्या करता है? इनको डिस्क्राइब करता है। तो basically he came he came late. अब लेट को हटा दे तो ही केम स्टिल एक सेंटेंस बन रहा है। तो अच्छा, अब मैं यहाँ यहाँ पर अगर केम को हटा दूँ, सपोज करो मैंने वर्ब को ही हटा दिया तो बनेगा ही लेट। तो ही लेट का कोई मतलब बन रहा है यहाँ पर? यहाँ पे आ, कोई सेंस ही नहीं बन रही है सेंटेंस की। अगर मैं यहाँ से ही को हटा दूँ, जो कि एक प्रोनाउन है, उसको मैं यहाँ से हटा दूँ तो केम लेट बनेगा। तो सीधी सी बात है, आप सब्जेक्ट को हटा दो तो सेंटेंस का मतलब बिगड़ जाता है, आप वर्ब को हटा दो तो स्टिल एक सेंटेंस का मतलब बिगड़ जाता है। तो बचा क्या? तो जो चीज यहाँ पे वर्ब को डिस्क्राइब कर रही है, तो अगर हम देखो डिस्क्राइब करना मतलब एक्स्ट्रा बताना, वर्ब के बारे में कुछ एक्स्ट्रा बताना। अब उस एक्स्ट्रा को हटा भी दें तो सेंटेंस का स्टिल एक मतलब निकलता है, ठीक है। तो ये ट्रिक मैंने आपको बताई है क्योंकि आप इस ट्रिक को थोड़ा फोकस करें और इस पे क्वेश्चंस you know आप गैस करने की कोशिश करें तो definitely you would find the trick is very very useful. Okay, तो स्टार्ट करते हैं। नेक्स्ट एक्सप्लेन करूंगा मैं अब आपको 51 क्वेश्चन। यहां पर आपको मैच करना है, मैच द फॉलोइंग। अब जैसे देखो डॉग्स है, अब डॉग्स तो भाई बार्क करता है ना, बार्क मतलब भौंकना। तो यहां पर देखो अगर आप एक तरीके से देखोगे तो यहां पर आपका आ, यहां पर को एक बार सीधा मतलब निकल रहा है, डॉग्स जो है बार्क करता है, तो ए का सीधा मतलब निकल रहा है फोर्थ। तो यहां पर ए का सिर्फ एक ही है, ए फोर्थ, ए ऊपर पहले वाले में ए सेकंड है, थर्ड वाले में ए सेकंड है और फोर्थ वाले में ए फिफ्थ है। हम यहां पे तो कंफर्म हो गए ना कि डॉग बार्क करते हैं, ठीक है। तो स्टिल यही आपका आंसर होगा, ए फोर्थ के साथ मैच हो रहा है, बाकी को मैच करने की जरूरत नहीं है आपको, क्योंकि आपका सेकंड ऑप्शन में ही ए फोर्थ के साथ मैच हो गया। We we have confirm this, I mean we are sure about कि डॉग जो है बार्क करता है, ठीक है। That's how you can find the solution दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन मैं आपको बताऊंगा, आ, ये है आपका 52, that is your house, that is your house, the underline word is. अब आपको पता है एक क्वेश्चन आपका you know noun, pronoun, preposition, adverb से भी आता है, तो ये क्वेश्चन जो है देखना है आपको, that is your house. अब योर क्या है यहाँ पर, तो योर जो है वो प्रोनाउन है जो कि हाउस को डिस्क्राइब कर रहा है, हाउस के बारे में बता रहा है। तो नाउन को जो you know noun की जगह पर जो हम चीज़ें यूज करते हैं दोस्तों वो होता है प्रोनाउन, हिंदी में उसको सर्वनाम कहते हैं। तो your, he, You know his are, ये सारे के सारे क्या है? प्रोनाउन है। तो संज्ञा के स्थान पर जो चीज़ें यूज़ हम करते हैं उसे हम क्या कहते हैं? प्रोनाउन कहते हैं, सर्वनाम कहते हैं। तो योर क्या है? वह तुम्हारा घर है, it means तुम्हारा। यहाँ पर नाउन की जगह पर हम यूज़ कर रहे हैं योर, तो योर क्या हो गया? प्रोनाउन हो गया दोस्तों। नेक्स्ट हम स्टार्ट करते हैं। 53 क्वेश्चन को एक्सप्लेन करूंगा मैं अब आपको। Choose the correct spelling of the given word. अब आपको यहाँ पर करेक्ट स्पेलिंग बतानी है, तो आप थोड़ा सा भी अगर वर्ड की स्पेलिंग पर थोड़ा ध्यान देते हैं तो वैक्यूम, साइंस वाले बच्चे तो शायद इसको समझ जाएंगे। वैक्यूम जहाँ पर एयर ना हो, एनवायरनमेंट ना हो, उस जगह को हम वैक्यूम कहते हैं। तो वैक्यूम की जो स्पेलिंग होती है वो सेकंड है, यानी कि V A C W M, ठीक है। तो थोड़ा सा आपको यहाँ पर ध्यान देना होगा बच्चों। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, a kennel is a place where, kennel क्या है? ठीक है, कैनल क्या है? तो कैनल यहाँ पर जो है एक ऐसा घर होता है जहाँ पर डॉग्स को रखा जाता है, डॉग्स आर केप्ट, ठीक है, डॉग्स आर केप्ट। थोड़ा सा डिफिकल्ट है, सोचना थोड़ा मुश्किल होता है एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन को गैस करना, लेकिन जब आप प्रैक्टिस करोगे तो एक दो क्वेश्चन आते हैं ऐसे, तो I hope कि वो जो क्वेश्चंस हैं उनकी अगर आप प्रैक्टिस करोगे तो बहुत ही कम चांसेस होते हैं कि आपकी जो गैसिंग है वो गलत जाए। डॉग्स आर केप्ट इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट हम बात करते हैं the synonym of cold is, the synonym, the synonym of cold is, cold का सिनोनिम क्या है? बहुत ही इजी क्वेश्चन है, आप ऑप्शन देख लें। हॉट तो हो नहीं सकता, ये तो बिल्कुल अपोजिट है, रेनी नहीं हो सकता, प्लीजेंट नहीं हो सकता, तो chilly is the right answer, ठीक है। हम कई बार कहते हैं कि what a chilly day, ठीक है, जैसे आजकल काफ़ी ठंड हो रही है तो काफ़ी चिली वेदर है, तो चिली जो है वो कोल्ड का यहाँ पर पर्यायवाची शब्द है चिली, तो हम कह सकते हैं chilly is the right answer. Next, Shivaji was a great king. अब देखो शिवाजी है, सिंपल सी बात है भाई, शिवाजी एक नाम है तो ये एक नाउन है, एक संज्ञा है, ठीक है। अब अंडरलाइन हो गया तो किंग भी एक नाउन है, तो बड़ा सिंपल सा यहाँ पे कॉन्सेप्ट निकल के आ रहा है, एक आंसर है नाउन है। शिवाजी और किंग दोनों के दोनों क्या है यहाँ पर नाउन। ग्रेट क्या है यहाँ पर? ग्रेट बच्चों यहाँ पर एडजेक्टिव है, ठीक है, जो कि नाउन को डिस्क्राइब कर रहा है, नाउन के बारे में एक्स्ट्रा you know extra आप कह सकते हैं इंफॉर्मेशन आपको दे रहा है, ठीक है। ऐसा ही एडजेक्टिव के साथ है, आप एडजेक्टिव को हटा दो तो सेंटेंस स्टिल सेंटेंस की एक फॉर्मेशन होगी, सेंटेंस का एक मीनिंग होगा आपके पास। अगर मैं यहाँ पे ग्रेट को हटा दूं तो शिवाजी वॉज ए किंग, तो स्टिल एक सेंटेंस है ये, शिवाजी वॉज ए किंग। लेकिन अगर मैं हेल्पिंग वर्ब को हटा दूं या फिर सब्जेक्ट को हटा दूं तो सेंटेंस का फॉर्मेशन गलत हो जाएगा, उसका मीनिंग ही नहीं निकल पाएगा। आ, उसके बाद बात करते हैं fifty seventh question, how did you get there ठीक है? How did you get there देखो how do you got there आप थोड़ी सी भी अगर you know grammar में आपकी थोड़ी सी रुचि होगी तो आप इसको पहचान जाएँगे। How did you get there ये आपका पास्ट you know जो आपका पास्ट इंडेफिनिट टेंस है, जहाँ पर आपकी जो सब्जेक्ट प्लस में वर्ब की सेकंड फॉर्म आती है। सब्जेक्ट प्लस में वर्ब की सेकंड फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट तो उसका जो ये क्वेश्चन मार्क वाला सेंटेंस है आपको फॉर फ्रेम दिया हुआ है। How did you get मतलब डिड जब हम लगाते हैं क्वेश्चन मार्क में तो डिड लगाने के बाद जो है वर्ब की फ़र्स्ट फॉर्म हम यूज़ करते हैं सेकंड फॉर्म यूज़ नहीं करते हैं, ठीक है? I hope कि आपको चीज़ें क्लियर हो रही हैं बच्चों। नेक्स्ट हम बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट है choose the part of the sentence आपको इस सेंटेंस का पार्ट बताना है कि कौन सा पार्ट गलत है। सेंटेंस दिया हुआ है we have seen Leela in town the other day हमने लीला को देखा उस दिन। तो यहाँ पर जो हैव है वो गलत है we have seen नहीं आएगा, आप कह सकते हो we saw we saw Leela in town the other day ठीक है? तो यहाँ पर जो आपका गलत है वो है we have seen यहाँ पर we have seen नहीं आएगा बच्चों राइट आंसर है आपका फ़र्स्ट उसके बाद बात करते हैं the word which is not a synonym of foe is अब यहाँ पर you know the word which is not a synonym of foe is foe का सिनोनिम कौन सा नहीं है? देखो, इसकी गैसिंग करना बड़ी ही आसान है। आप देखना होगा कि चार ऑप्शन में से कोई तीन ऑप्शन अगर आपको मैचिंग से हो रहे हैं और एक ऑप्शन वहाँ पे यूनिक है मतलब डिफरेंट है, उन तीनों से उसका कोई लेना देना नहीं है, बिल्कुल ही उल्टा मतलब निकल रहा है तो वही ऑप्शन आपका आंसर होगा। देखो, यहाँ पे एनिमी दिया हुआ है एनिमी एनिमी दिया हुआ है बच्चों, उसके बाद ओपोनेंट दिया हुआ है, उसके बाद you know adversary दिया हुआ है तो तीनों का मीनिंग एक कॉमन सा ही है, तीनों एक प्रकार के सिनोनिम है। एनिमी मतलब शत्रु, अपोनेंट मतलब you know दूसरा जो शत्रु होते हैं वो अपोनेंट ही तो होता है एक प्रकार का, और एडवर्सरी मतलब इसका मीनिंग भी नेगेटिव वे में ही जा रहा है। तो यहाँ पर जो फ्रेंड है, फ्रेंड ये इन तीनों ऑप्शन से बिल्कुल ही डिफरेंट है, तो that would be your answer. थोड़ा सा आप सोचो इस चीज के बारे में, फ्रेंड जो है वो फोए का सिनोनिम नहीं है। और लास्ट क्वेश्चन का मैं डिस्कस करूँगा आज, लास्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं दोस्तों। Choose the correct option to fill the blank. आपको ब्लैंक में फिल करना है कि इन चारों में से कौन सा ऑप्शन होगा। तो a dog is faithful animal, a dog एक ही डॉग है ना, तो ना तो आप इसको एन बोलोगे क्योंकि एन, एन तो हमेशा you know article से पहले लगता है, तो डॉग डी आ रहा है इसमें तो आर्टिकल तो है नहीं ये। The the dog is faithful animal, some भी नहीं आएगा, डॉग एक ही है, काउंटेबल है, तो उसको हम ए डॉग बोलेंगे। A dog is a faithful animal, तो राइट जो आंसर है वो आपका ए है यहाँ पर।
A dog is a faithful animal यानी कि सेकंड ऑप्शन आपका राइट आंसर है। तो दोस्तों ये 15 क्वेश्चंस आज मैंने आपको कराए हैं, मैं फिर से बता देता हूँ। एच टेट 2021 का ये क्वेश्चन पेपर था, PRT लेवल का। लेवल थोड़ा सा इजी हो सकता है आप, आप लोगों के लिए, लेकिन ऐसे ही क्वेश्चन पेपर को सोल्व मैं करवाता रहूंगा। और अब जो है मैं जैसे कि एडवर्ब हो गया, नाउन हो गया, इनको एक्सप्लेन करूंगा और इनके ऊपर आपको क्वेश्चंस कराऊंगा, कुछ शॉर्ट ट्रिक्स बताऊंगा। तो आप सब्सक्राइब जरूर करिएगा चैनल को अगर आप फर्स्ट टाइम मेरे इस प्लेटफॉर्म पर आए हैं। और अगर आप सीडीपी अच्छे से कवर करना चाहते हैं तो चाइल्ड डेवलपमेंट पेडागोजी की सारी वीडियोस आप इस चैनल से एक्सेस कर सकते हैं बच्चों, ठीक है। Thank you very much इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं किसी नई वीडियो में। Thank you दोस्तों।